Hello students, welcome to physics classes. आज फर्स्ट ईयर के इस क्लास में वेक्टर एनालिसिस के दूसरे लेक्चर में एडिशन ऑफ वेक्टर, वेक्टरों का संयोजन, एक दूसरे के साथ वेक्टरों को किस प्रकार जोड़ते हैं ये आप देखेंगे। तो पेन और कॉपी निकाल लीजिए और तैयार हो जाइए। तो इसकी जोड़ने, वेक्टरों को जोड़ने के लिए दो विधियां हैं, एक ज्यामितीय विधि है और दूसरा जो है गणितीय विधि है, जिसे एनालिटिकल मेथड भी कहते हैं। ज्यामितीय विधि में दो वेक्टरों के जोड़ने का त्रिभुज नियम, means methods of triangle law of vectors addition, वेक्टरों के जोड़ने का समांतर चतुर्भुज नियम, parallelogram law of vectors, and third दो से अधिक वेक्टरों को जोड़ने की बहुभुज नियम या polygon law of addition of vectors. तो इस तरह से तीन तरह से वेक्टरों को हम जो है जोड़ सकते हैं। अब इस ज्यामितीय विधि में एक एक करके हम देखते हैं कि कैस किस तरह से जो है इसको जोड़ा जाता है। तो दो वेक्टरों के जोड़ने का त्रिभुज नियम या त्रिभुज नियम है क्या? यदि किसी पिंड पर किसी क्षण कार्यरत दो वेक्टर परिमाण एवं दिशा में किसी त्रिभुज की दो क्रमागत भुजाओं द्वारा निरूपित किया जाए तो उनका परिणामी योग जो होगा वेक्टर परिमाण में उस त्रिभुज की तीसरी भुजा के बराबर एवं दिशा में विपरीत होगा। जैसे हमने मान लिया कि दो वेक्टर हैं, एक वेक्टर ए है और दूसरा वेक्टर बी है, जिन्हें जोड़ना है। तो जोड़ने के लिए क्या करते हैं, बी की दिशा वेक्टर ए से थीटा कोण बना रही है। तो अब हम करेंगे क्या कि जो दिया गया पहला वेक्टर है उसे दिए हुए परिमाण और दिशा में खींच लेते हैं। फिर वेक्टर ए के वाणाग्र मतलब कि उसका जो हेड होगा उस हेड से आरंभ करके वेक्टर ए के बाणाग्र की दिशा से थीटा कोण बनाते हुए दिए हुए परिमाण और दिशा में वेक्टर बी को खींचते हैं। अंत में वेक्टर ए के पुच्छ मतलब टेल से वेक्टर बी के शीर्ष को मिला देते हैं, जो परिणामी वेक्टर are को निरूपित करता है। तो आप फिगर से देखें, ये वेक्टर ए है, इसकी दिशा दिखाई गई है एरो से, और ये वेक्टर बी है, यह इसकी दिशा के साथ थीटा कोण बनाता है। अब इन दोनों वेक्टरों को, वेक्टर ए और वेक्टर बी को जोड़ना है, तो क्या करते हैं, सबसे पहले आप वेक्टर ए को दिए गए परिमाण और दिशा में खींच लेंगे। तो हमने यहां पर खींच लिया ओ पी, यह जो है दिया गया वेक्टर ए है। अब पहले वेक्टर के हेड पर दूसरे वेक्टर के टेल को रखते हैं और फिर दिए गए दिशा में दिए गए दिशा में वेक्टर बी को उसके परिमाण के बराबर खींच लेते हैं। तो अब इस तरह से ये हो गया पी क्यू। अब पहले वेक्टर के टेल से दूसरे वेक्टर के हेड को मिला देते हैं और यह हो गया ओ क्यू और यही इसका परिणामी है। तो vector R equals to vector A plus vector B, इसका ये परिमाण मिल जाता है। अब यह जो है प्रारंभिक वेक्टर जो कि वेक्टर ए है, इस वेक्टर से किसी कोण पर होगा, तो इस तरह से ओ क्यू ये परिणामी वेक्टर मिल गया और अल्फा जो है यह इसकी दिशा मिल गई। तो इस तरह से वेक्टरों को हम जोड़ लेते हैं। दूसरा नियम है वेक्टरों के जोड़ने का समांतर चतुर्भुज नियम। अब यह समांतर चतुर्भुज नियम क्या है कि यदि किसी कण पर किसी क्षण कार्यरत दो वेक्टर परिमाण एवं दिशा में किसी समांतर चतुर्भुज की दो संलग्न भुजाओं के द्वारा निरूपित होते हैं तो उनका परिणामी वेक्टर दिशा तथा परिमाण में उसी समांतर चतुर्भुज के उस विकर्ण द्वारा निरूपित होगा जो उन वेक्टरों के प्रतिच्छेद बिंदु से गुजरता है। अब इसे आप फिगर से देखें, वेक्टर ए और वेक्टर बी। अब यहां पर यह कहा गया है कि एक पैरेललोग्राम, तो आप ओ पी क्यू एस एक ये पैरेललोग्राम है, इस पैरेललोग्राम में समांतर चतुर्भुज में ये संलग्नी भुजा माने संयुग्मी भुजा दिखाना है, तो ओ पी एक वेक्टर हो गया और दूसरा वेक्टर हो गया वेक्टर बी दिए गए दिशा में। ये देखिए ए से थीटा कोण पर है तो ए के साथ ये थीटा कोण पर यहां से ये खींच लिया। अब आप एस से क्यू को मिला दिया और ओ से क्यू को मिला दिया, तो अब ओ क्यू इसका पहला विकर्ण है, डायगोनल है, तो यह इस वेक्टर ए और वेक्टर बी के परिणामी को निरूपित करता है। और यह ओ क्यू जो है पहले वेक्टर जो प्रारंभिक वेक्टर ए है उसके साथ कोण बनाता है अल्फा। तो इस तरह से हम इसे फाइंड कर सकते हैं ग्राफिकल विधि से। दो से अधिक वेक्टरों को जोड़ने की बहुभुज नियम, पॉलीगन लॉ, मतलब कि जब दो से अधिक वेक्टर दिए गए होंगे तो उन वेक्टरों को हम एक दूसरे के साथ कैसे जोड़ेंगे ये आप देखें। तो यहां पर हमने मान लिया कि vector A, vector B, vector C और वेक्टर डी, चार वेक्टर दिए गए हैं जो अलग-अलग दिशाओं में हैं। अब इन चारों वेक्टर को हमें जोड़ना है, तो इन चारों वेक्टर को जोड़ना है तो क्या करते हैं, सबसे पहले हम वेक्टर ए को लिए, वेक्टर ए को उसके दिए गए परिमाण के बराबर उसी दिशा में खींच लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि ये पाँच यूनिट है तो पाँच यूनिट यह इस दिशा में हमने इसको खींच लिया। अब जहाँ ये इसका अंत हुआ वहीं से दूसरा वेक्टर शुरू करेंगे। तो दूसरा वेक्टर है बी, जो कि हॉरिजॉन्टल से, जो कि हॉरिजॉन्टल या आप कह लीजिए कि वेक्टर ए से 90 डिग्री पर है, तो वेक्टर ए के साथ 90 डिग्री पर ये बनाते हुए हमने वेक्टर बी को खींच दिया। अब ओ ए और मतलब कि वेक्टर ए और वेक्टर बी का जो परिणामी है यह ओ से यहाँ तक की दूरी हो गई, जो कि वेक्टर ई को प्रदर्शित कर रहा है। अब इस वेक्टर से आप क्या करेंगे कि इस बिंदु पर वेक्टर सी के टेल को रखेंगे और दिए गए दिशा में, अब ये हॉरिजॉन्टल से थीटा वन कोण पर है तो हॉरिजॉन्टल से थीटा वन कोण पर दिए गए परिमाण के बराबर खींचेंगे। फिर जहाँ एंड इसका हुआ वहीं से चौथे वेक्टर डी को शुरू करेंगे, तो डी जो कि दिया गया है ये हॉरिजॉन्टल से थीटा टू कोण पर, तो थीटा टू कोण बनाते हुए इसको हम खींचेंगे। अब ये डी वेक्टर हो गया यहाँ तक। अब ओ ये पहले वेक्टर का टेल था और ये फाइनल वेक्टर का क्या है, हेड है। अब ओ से इसको मिला देंगे तो जो ये मिलाया गया यही परिणामी मिला, vector R equals to vector A plus vector B plus vector C plus vector D. अब यह इसका परिमाण मिल गया, इसका परिमाण मिल गया। अब इसकी दिशा ज्ञात करनी है, तो जब दिशा ज्ञात करनी है तो दिशा ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे आप, ये हॉरिजॉन्टल लाइन खींच लेंगे। अब ये देखेंगे कि यह कितना कोण यहाँ से बनाता है, उसे आप माप लेंगे। अब इसके कई एग्जाम्पल्स हैं, इन एग्जाम्पल्स को समझ करके आप अच्छे से देखें कि एक तैराक नदी में धारा के लंबवत दिशा में चार किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से तैर रहा है। नदी तीन किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से बह रही है। तैराक का परिणामी वेग वेक्टर आरेख बनाकर ज्ञात कीजिए। तो चलिए मान लेते हैं कि ये पानी, नदी का पानी बह रहा है और इसकी जो दिशा है किधर है, नदी तीन किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से बह रही है। तो ग्राफ बनाने के लिए हम यहाँ पर सपोज कर लेते हैं कि one kilometre per hour equal to one centimetre. तो नदी के वेग को हमने दिखाया O A, three kilometre per hour है तो थ्री सेंटीमीटर हो गया। अब इसके लंबवत चार किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से तैर रहा है, तो इसके लंबवत यानी 90 डिग्री पर, तो चार किलोमीटर प्रति घंटा तो चार सेंटीमीटर हो गया। अब यहाँ से चार सेंटीमीटर खींच लेंगे। अब इसके हेड को वेक्टर जो थ्री सेंटीमीटर का डिस्टेंस दिया गया था, यहाँ से इसको हम क्या करें, मिला देंगे। अब मिला देंगे तो मिलाने के बाद अब इसको स्केल से माप लेंगे। स्केल से मापने के बाद यह मिला फाइव सेंटीमीटर। तो एक सेंटीमीटर बराबर एक किलोमीटर पर आवर था, तो अब यहाँ से मिल गया फाइव किलोमीटर पर आवर। अर्थात जो तैराक है उस तैराक का परिणामी वेग यह जो है फाइव किलोमीटर पर आवर होगा और दिशा किधर होगी, अब इस दिशा इसे नाप लेंगे आप तो यह आएगा 53 डिग्री के आसपास। तो पहले से अर्थात नदी के धारा के बहने के दिशा से तिरपन डिग्री के कोण पर इसका जो है वेग, परिणामी वेग होगा पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। दूसरा क्वेश्चन है, एक समान परिमाण थ्री न्यूटन के दो बल किसी वस्तु पर परस्पर 120 डिग्री के कोण बनाते हुए क्रिया कर रहे हैं। वेक्टर आरेख बनाकर परिणामी बल तथा बल की दिशा ज्ञात करिए। तो अब यहाँ पर हम सपोज कर लेते हैं थ्री न्यूटन के दो बल हैं, तो एक न्यूटन बराबर एक सेंटीमीटर, तो तीन न्यूटन बराबर तीन सेंटीमीटर। तो अब वेक्टर ए हमने खींच लिया थ्री सेंटीमीटर, थ्री न्यूटन माने थ्री सेंटीमीटर। फिर यहाँ से जो दूसरा वेक्टर है वह 120 डिग्री के कोण पर है, तो 120 डिग्री का कोण बनाते हुए ये हमने खींच दिया दूसरा। अब पहले वेक्टर के टेल से दूसरे वेक्टर के हेड को मिला देंगे, यह डिस्टेंस अब माप लेंगे स्केल से। स्केल से मापने के बाद यह मिला थ्री सेंटीमीटर, थ्री सेंटीमीटर हुआ। तो थ्री सेंटीमीटर हुआ मतलब कि परिणामी बल थ्री न्यूटन का लग रहा है। अब इसकी दिशा, तो ये भी थ्री है, ये भी थ्री है और यह भी थ्री सेंटीमीटर मिल गया। इसका मतलब कि यह एक समबाहु त्रिभुज है। तो जब समबाहु यानी इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो each angle will be 60 degree. तो जो ए की वैल्यू होगी एंगल ए वह 60 डिग्री होगा। अर्थात परिणामी बल तीन न्यूटन का पहले बल से 60 डिग्री के कोण पर कार्यरत होगा। थर्ड एग्जाम्पल है, यदि एक पिंड पर 6 न्यूटन तथा 8 न्यूटन के दो बल क्रमशः पूर्व दिशा और उत्तर दिशा में कार्य कर रहे हैं तो आरेख बनाकर उनके परिणामी बल का परिमाण तथा दिशा ज्ञात कीजिए। तो अब ये देखिए, हमने सपोज कर लिया एक न्यूटन बराबर एक सेंटीमीटर, तो छह न्यूटन बराबर छह सेंटीमीटर, आठ न्यूटन बराबर आठ सेंटीमीटर। अब छह न्यूटन का बल जो है पूर्व दिशा में है, तो ये देखिए मैप में आप नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट बना लेंगे। अब ये यहाँ से पूर्व दिशा में छह सेंटीमीटर खींच लिया, अब इस पर 90 डिग्री पर 90 डिग्री पर उत्तर दिशा में, उत्तर दिशा किधर है इससे, ये देखिए ऊपर की तरफ हो रहा, तो यहाँ से 8 सेंटीमीटर की दूरी ये खींच लेंगे। अब ओ से बी को मिला देंगे। अब इसके, इसे माप लेंगे, मापने पर यह मिल जाएगा 10 सेंटीमीटर। तो मापने पर जब 10 सेंटीमीटर आया तो इसका मतलब कि इसका ये रिजल्टेंट हो गया। अब यह एंगल मेजर कर लेंगे, एंगल मेजर कर लेंगे तो एंगल आएगा लगभग 54 डिग्री। तो इस तरह से इसका जो परिणामी बल है वह कितना हो गया, 10 न्यूटन हो गया, और दिशा पहले बल से चौवन डिग्री के कोण पर मिलेगा। क्वेश्चन नंबर फोर, एक छात्र अपने घर से तीन किलोमीटर उत्तर की ओर तत्पश्चात चार किलोमीटर पूर्व की ओर गति करता है। वेक्टर आरेख खींचकर छात्र का विस्थापन ज्ञात कीजिए। तो कोई एक रेफरेंस पॉइंट आप बना लेंगे। तो किधर चला पहले, चार किलोमीटर अपने घर से तीन किलोमीटर उत्तर की ओर, ये देखिए ये अगर ओरिजिन है तो तीन किलोमीटर उत्तर यानी तीन सेंटीमीटर खींच लिया। चार किलोमीटर पूरब की ओर, फिर यहाँ से ये चार किलोमीटर पूरब की ओर यानी चार सेंटीमीटर खींच लिया। यहाँ से इसको अब मिला देंगे, मिलाने के बाद यह जो मिला तो यह मिल जाएगा फाइव सेंटीमीटर। अब यह फाइव सेंटीमीटर मिला, इसका मतलब हो गया कि इसके बीच का जो विस्थापन हुआ वह कितना हो गया, फाइव किलोमीटर। और यह पहले वेक्टर के साथ जो कोण है थीटा, यह लगभग 36.9 डिग्री का कोण होगा जो कि पहले बल के साथ बना रहा है। क्वेश्चन नंबर फाइव, यदि ए बराबर पाँच यूनिट उत्तर, बी बराबर तीन यूनिट पूर्व से 30 डिग्री दक्षिण, सी बराबर छह यूनिट पश्चिम, डी बराबर 10 यूनिट दक्षिण, तो vector A plus vector B plus vector C plus vector D ज्ञात कीजिए। ये बहुभुज के लिए। तो वेक्टर ए, ये देखिए पाँच यूनिट, वेक्टर बी की दिशा पूर्व से 30 डिग्री दक्षिण, इसके बाद सी छह यूनिट पश्चिम और डी 10 यूनिट दक्षिण। तो सबसे पहले वेक्टर ए को लेते हैं, वेक्टर ए अब ओ से शुरू करते हैं, तो ओ से वेक्टर ए खींचते हैं पाँच यूनिट, मतलब एक यूनिट बराबर एक सेंटीमीटर। तो ये हमने खींच लिया ओ से पी पाँच सेंटीमीटर। अब इसका जो हेड है उस हेड पर आप एक जो है परपेंडिकुलर क्रॉस मार्क बनाएँगे जो कि दिशा को निरूपित करेगा। अब यहाँ से आप देखिए हॉरिजॉन्टल के साथ 30 डिग्री के कोण पर वेक्टर बी को खींचेंगे, तो ये देखिए 30 डिग्री के कोण पर वेक्टर बी को खींचा। फिर यहाँ पर भी आप क्या करेंगे, 90 डिग्री पर ये क्रॉस मार्क ये बनाएँगे। अब यहाँ से छह यूनिट पश्चिम तो पश्चिम किधर होगा इधर से? इस दिशा में होगा। तो यहाँ से छह यूनिट यानी छह सेंटीमीटर खींच लिया पश्चिम दिशा में। अब यहाँ से फिर दस यूनिट दक्षिण दिशा में, दक्षिण मतलब नीचे हो गया यहाँ से तो यहाँ से दस यूनिट खींच लिया तो ये आ गया डी, दस यूनिट। अब यह लास्ट वेक्टर का हेड है, अब पहले वेक्टर का टेल तो पहले वेक्टर के टेल से वेक्टर के, लास्ट वेक्टर के हेड को मिला देंगे। तो मिलाने के बाद यही आपको मिलेगा इसका resultant R, vector R mod equals to vector A plus vector B plus vector C plus vector D. अब इसकी दिशा ज्ञात करनी है तो दिशा ज्ञात करने के लिए हम इसको लिख लिखेंगे वेक्टर ए के साथ। तो वेक्टर ए के साथ तो ये कोण नाप लेंगे, यह कोण जितना होगा यही जो है इसका ये बताएगा कि रिजल्टेंट कितने डिग्री पर।